नमस्कार, मैं मुकेश और आप सभी का मेरे YouTube channel वत्सुवाच पर बहुत बहुत स्वागत है। धनतेरस की इस शुभ घड़ी की आप सभी को शुभकामनाएं, दिवाली की अग्रिम शुभकामनाएं। इस मंगल बेला में हम लोग मंगल की बात करने जा रहे हैं। इनका नाम ही है मंगल और सभी अच्छे चीज़ों के ये द्योतक हैं और ग्रहों में सेनापति की उपाधि इनको है। हर तरह का एक्शन, हर तरह की एनर्जी, हमारे ब्लड का सर्कुलेशन, भूमि से संबंधित कार्य, सभी चीज़ इनके जिम्मे आता है। और ये पिछले दो महीनों से वक्री चल रहे थे, ठीक दीपावली के दिन ये मार्गी होने जा रहे हैं और ये हम सभी लोगों के लिए, पूरे विश्व के लिए एक बहुत ही अच्छा समाचार है, क्योंकि मंगल, जैसा मैंने कहा, ये ऊर्जा, एनर्जी के स्रोत हैं। मंगल यदि आपकी कुंडली में अच्छे नहीं हो तो ऐसे व्यक्ति आलसी होते हैं, कभी भी अपने स्टैंड पर अडिग नहीं रह सकते हैं। लेकिन वही यदि आपका मंगल बहुत बढ़िया हो तो आप एनर्जी से परिपूर्ण रहते हैं, हर चीज़ में बहुत एक्टिव रह-, रहते हैं, इनिशिएटिव्स आपकी बहुत अच्छी होती है, पराक्रम के आप धनी होते हैं, स्पोर्ट्स में आप अच्छे होते हैं, रियल एस्टेट आपको सूट करता है, सेक्स ड्राइव आपका बहुत अच्छा रहता है। हर चीज़ कहीं ना कहीं मंगल से जुड़ता है। आपके बाकी प्लैनेट्स अच्छे हों और मंगल यदि बुरा हो तो कहीं ना कहीं जो रिजल्ट मिलना चाहिए आपको लाइफ में वो नहीं मिलता है। और वो मंगल दीपावली के दिन से ही मार्गी हो रहे हैं। हर ग्रह कभी ना कभी वक्री होते हैं, सूर्य और चंद्रमा को छोड़कर। राहु और केतु तो हमेशा वक्री रहते हैं। शुक्र, गुरु और शनि साल में एक बार जरूर रेट्रोग्रेड होते हैं। बुध तो साल में कई बार रेट्रोग्रेड हो जाते हैं, लेकिन मंगल की बात कुछ अलग है। ये दो वर्षों में सिर्फ एक बार वक्री होते हैं और जब भी वक्री होते हैं तो एक साइन में, एक राशि में लगभग छह महीनों तक रहते हैं। इस बार स्थिति थोड़ी सी अलग थी, क्योंकि मंगल जैसे ही मेष राशि में प्रवेश किए, बिल्कुल शुरुआती डिग्रीज में ही, बिल्कुल शुरू में ही वो वक्री हो गए, इसीलिए वो वापस मीन राशि में आए। और मैं हमेशा अपने वीडियोस में कहता हूं, जब भी कोई ग्रह वक्री होकर और वापस पीछे की राशि में आए, जिसको कहा जाता है एस्ट्रोलॉजी में डिमोशन हो जाए उसका, या ऐसे प्लैनेट्स को फॉलन प्लैनेट्स भी कहा जाता है, तो इसका मतलब होता है कि कुछ न कुछ अनरिजॉल्व्ड इश्यूज होते हैं, कुछ न कुछ पुराने सबक होते हैं जो पूरे नहीं हुए हैं, जिनको पूरा करने के लिए वो आते हैं, अनफिनिश्ड एजेंडाज को पूरा करने के लिए आते हैं। और मंगल एक वाटरी साइन से फायरी साइन में गए और फायरी साइन से फिर वाटरी साइन में आए।
तो अब जब ये मार्गी होंगे तो आप देखिएगा कि जितनी भी चीज़ें रुकी हुई थी, पूरा एक केओटिक माहौल था, ऐसा लग रहा था कि सर्कस तो है लेकिन कोई रिंग मास्टर नहीं है, उन परिस्थितियों में अब सुधार आने जा रहा है। और आप देखिएगा, हम बारहों राशि की बात करेंगे बहुत संक्षेप में, लगभग ये हर लोगों के लिए बहुत ही अच्छा समय है। कुछ एक राशियों के लिए थोड़ा बहुत टेंशन हो सकता है, लेकिन कुल मिलाकर ये बहुत ही अच्छा समय है और पूरे विश्व के लिए this will be a very positive period. हम लोग शुरू करेंगे मेष राशि से। मेष राशि वालों के लिए मंगल आपके बारहवें भाव में थे और वक्री थे। अभी तक आपके अनर्गल अननेसेसरी खर्चे हो रहे होंगे जिसका आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा होगा। स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां भी आपको रही होंगी। अब आप देखिएगा ये धीरे धीरे ठीक होने लगेंगी। खर्चे शायद होंगे लेकिन उनका मोल आपको मिलना शुरू हो जाएगा। यदि आप IT से संबंध रखते हैं, यदि आप विदेशों से संबंध रखते हैं, तो ये एक बहुत ही अच्छा पीरियड है। तीसरा, छठा एवं आठवें भाव को मंगल देख रहे हैं तो पराक्रम की कोई कमी नहीं रहेगी। सिर्फ यही है कि वाहन वगैरह चलाने में थोड़ा ध्यान रखिएगा। डिस्प्यूट्स आपके जो चल रहे थे उसके रिजोल्यूशन की तरफ आप बढ़ेंगे। वृषभ राशि वालों के लिए मंगल ग्यारहवें में है, दूसरे, पांचवें और छठे को देख रहे हैं। ग्यारहवां और दूसरा का कनेक्शन हो रहा है तो धन लाभ के लिए तो ये एक्सेलेंट टाइम है। पैसों के मैटर्स के लिए ये बहुत अच्छा समय है। आप बिजनेस में थे या किसी प्रोफेशन में थे और आपको लग रहा था कि आमदनी में कमी आ रही है या आमदनी नेगेटिव जा रहा है, तो अब आपकी आमदनी बढ़ेगी भी और आप पैसों को जोड़ भी पाएंगे। बच्चों के लिए भी अच्छा समय है। डिस्प्यूट से बचें और यदि पुराने डिस्प्यूट्स हैं तो उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करें। मिथुन राशि वालों के लिए ये दसवें में है मंगल और पहले, चौथे और पांचवें को देख रहे हैं। आपके लिए एक्सेलेंट एक्सेलेंट टाइम है। दसवें भाव में मंगल वैसे भी बली माने जाते हैं। आप ध्यान दीजिएगा तो काल पुरुष कुंडली के दसवें भाव में जाकर मंगल उच्च के हो जाते हैं और आपके लिए अभी गोचर में मंगल दसवें में है। आप प्रोफेशन चेंज करना चाह रहे थे, नौकरी चेंज करना चाह रहे थे, आपके मेहनत का आपको फल नहीं मिल रहा था, तो अब देखिएगा स्थितियां बदल जाएंगी। आप वर्क प्लेस पे शाइन करेंगे, आपको रिकॉग्निशन मिलेगा। चौथे को मंगल देख रहे हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, काम के चक्कर में फैमिली मैटर्स को इग्नोर मत कीजिएगा। बच्चों के साथ भी थोड़े अच्छे से चलिएगा, क्योंकि एक चीज़ है और ये सभी राशियों के लिए है, 20 तारीख के बाद गुरु जो है वो मकर राशि में चले जाएंगे। गुरु से संबंध मंगल का इसलिए बनता है क्योंकि मंगल अभी गुरु की राशि में ही है। तो गुरु जब नीच के हो जाएंगे और मंगल पर जब शनि की दृष्टि रहेगी तो थोड़ा चिड़चिड़ापन, थोड़ी एंग्जाइटी सभी लोगों में आएगी। तो ये सभी के लिए है और मिथुन राशि वालों को भी इसका ध्यान रखना चाहिए। चिड़चिड़ापन अपने स्वभाव में नहीं आने दीजिए, खास करके बच्चों के मामले में और परिवार के मामले में।
कर्क राशि वालों के लिए मंगल नौवें में है और आपके बारहवें, तीसरे और चौथे को देख रहे हैं। नौवां और बारहवां का संबंध बन रहा है, इसलिए विदेश यात्रा आप यदि करना चाह रहे थे और उसमें रुकावटें आ रही थी, वीज़ा वगैरह की समस्या आ रही थी, तो वो समस्याएं आप देखिएगा धीरे धीरे आपका सॉल्व हो जाएगा। आपके लिए एक्सेलेंट टाइम है। इनिशिएटिव्स, पराक्रम, छोटे भाई बहनों से फायदा, परिवार में मांगलिक कार्य, ये सभी होंगे। सिंह राशि वालों के लिए आठवें में मंगल है। मंगल आपकी राशि के लिए मित्र तो हैं, लेकिन आठवें में है। दूसरे को देखेंगे, ग्यारहवें को देखेंगे और तीसरे को देखेंगे। आपके लिए सब चीज़ बढ़िया है, लेकिन आपको गाड़ी चलाने में बहुत ध्यान देना पड़ेगा, एक्सीडेंट्स वगैरह ना हो, छोटे मोटे चोट ना लगे। दूसरे को मंगल देख रहे हैं, इसीलिए आपको अपनी वाणी पर कंट्रोल रखना है और अपने पराक्रम में थोड़ा ओवरबोर्ड मत जाइएगा, लोगों को अंडर एस्टिमेट मत कीजिएगा, लोगों से पंगा मत लीजिएगा। कन्या वालों के लिए सातवें में मंगल है। रिलेशनशिप्स के लिए, पार्टनरशिप्स के लिए बहुत अच्छा टाइम है, बिजनेस के लिए बहुत अच्छा टाइम है। यदि आप शादी करना चाह रहे थे और उसमें अड़चने आ रही थी तो ये बहुत एक्सेलेंट पीरियड है आपके लिए। आप बिजनेस में यदि कोई बदलाव करना चाह रहे थे जो नहीं हो पा रहा था बहुत दिनों से, वो आप देखिएगा पॉजिटिवली आगे बढ़ेगा। मंगल आपके दसवें, पहले और दूसरे को देख रहे हैं, पैसा के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा, वर्क के लिए बहुत अच्छा रहेगा, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तुला राशि वालों के लिए छठे में मंगल है। छठे में मंगल है तो थोड़ा सा हेल्थ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी हर क्षेत्र में कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। नौवें को देख रहे हैं मंगल, बारहवें को देख रहे हैं और आपके लगन को भी देख रहे हैं। So this is also an excellent time for you. थोड़ा सा अपने डिसिप्लिन का, जो डेली का आपका रूटीन है, उसका आप ध्यान सिर्फ रखिएगा। वृश्चिक वालों के लिए पांचवें में मंगल है। मंगल तो आपके राशि के स्वामी भी हैं, एक तरीके का ये राजयोग बन रहा था आपके लिए। सो आप यदि स्टूडेंट हैं या आप कोई नया कोर्स करना चाह रहे हैं, आप मंत्र सिद्धि के क्षेत्र में कुछ आगे करना चाह रहे हैं, आपके बच्चों के लिए कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, तो ये बहुत ही बढ़िया पीरियड है आपके लिए। और मंगल आपके राशि के स्वामी जब वक्री से मार्गी हो रहे हैं तो आप देखिएगा आपके शरीर में एनर्जी की कोई कमी नहीं रहेगी, पॉजिटिविटी बहुत अच्छी रहेगी आपकी। धनु राशि वालों के लिए एक्सेलेंट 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 टाइम है। चौथे में मंगल हैं, सातवें को देख रहे हैं, दसवें को देख रहे हैं और ग्यारहवें को देख रहे हैं। और क्या चाहिए आपको? बिजनेस के लिए एक्सेलेंट है, करियर के लिए एक्सेलेंट है, लाभ के लिए एक्सेलेंट है। चौथे भाव में मंगल है, माताजी का आशीर्वाद हमेशा लेते रहिएगा। परिवार में चिड़चिड़ापन कम रखिएगा। पत्नी के ऊपर ज़्यादा ओवर बेयरिंग जिसको कहते हैं ना, ज़्यादा दादागिरी मत कीजिएगा पत्नी के साथ, पंगा मत लीजिएगा, दिक्कतें आ सकती हैं। मकर राशि वालों के लिए तीसरे में है, छठे, नौवें और दसवें को देख रहे हैं। मकर राशि वाले के लिए भी बहुत अच्छा समय है। जो भी काम आप करने का प्रयास कर रहे थे और नहीं हो पा रहा था, वो सब काम अब बनने लगेंगे। छोटे भाई बहनों से आपको लाभ होगा, बड़े लोगों का आपको आशीर्वाद मिलेगा, उनके सहयोग से आपको लाभ मिलेगा। एक बैग कहीं से भी आपको अच्छे समाचार की प्राप्ति हो सकती है। कुंभ राशि वालों के लिए दूसरे में मंगल है, पांचवें, आठवें और नौवें को देख रहे हैं। दूसरे में है, इसलिए वाणी का बहुत ख्याल रखिएगा। चिड़चिड़ापन में वाणी दोष का शिकार मत बनिएगा, नहीं तो संबंध खराब होंगे आपके। रिलेटिव्स के साथ काम करना चाहते हैं तो कीजिएगा, लेकिन pay attention to the details. हर चीज़ लिखित में सब चीज़ करके उसके बाद आप आगे बढ़िएगा। बाकी भाग्य वगैरह के लिए कोई दिक्कत नहीं है। हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। आप भी यदि गाड़ी वगैरह चलाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। मीन राशि वालों के लिए आपके तो क्या कहने, लगन में ही मंगल बैठे हुए हैं, एनर्जी और ऊर्जा के देवता, वक्री से मार्गी हो रहे हैं। आपके लिए पॉजिटिव टाइम है, आप फुल ऑफ एनर्जी रहेंगे। कुछ एक्सरसाइज वगैरह भी आप करना शुरू करेंगे यदि बहुत दिन से सोच रहे थे, नहीं कर पा रहे थे तो अपने हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखिए। बाकी नया काम वगैरह कोई शुरू करना चाहते हैं तो बिल्कुल शुरू कर सकते हैं। This is an excellent time. So friends, ये था मंगल ठीक दीपावली के दिन मार्गी हो रहे हैं और ये पूरी दुनिया के लिए आपने देखा होगा लगभग बारहों राशियों के लिए ये बहुत ही अच्छा पीरियड है। सिर्फ ध्यान ये रखना है कि जिन लोगों को भी ब्लड से रिलेटेड समस्याएं पहले से हैं, ब्लड प्रेशर हाई हो या लो हो, हाइपरथायरॉयडिज्म हो या हाइपोथायरॉयडिज्म हो, हार्मोनल इम्बैलेंसेस जिनको है, उन लोगों को थोड़ी सी सतर्कता रखनी चाहिए। ऐसे लोगों को योगा करना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए, कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना चाहिए। और बाकी मंगल का जो सबसे अच्छा उपाय है, हनुमान जी की उपासना कीजिए। देवताओं के सेनापति कार्तिकेय जी हैं, शिव जी के दूसरे पुत्र, गणपति के भाई, उनकी आराधना कीजिए, भगवान गणेश की आराधना कीजिए। जो भी समस्याएं मंगल से रिलेटेड होंगी सभी दूर होंगी। उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स को अवश्य लिखिए। आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।